Hello boys and girls, welcome back to the Shatak series. Shatak यानी 100 क्वेश्चन की एक ऐसी सीरीज जो top 100 rank को ध्यान में रख करके बनाई गई है। सारे ही question out of box thinking वाले हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं कॉन्सेप्ट नंबर 8 की, जिसमें देखते हैं क्या क्वेश्चन है। Question is related to binomial and question is related to double sigma. ये डबल सिग्मा हमें सॉल्व करना आता है। डबल सिग्मा का मतलब क्या होता है, पहले मतलब एक बार रिकॉल करा देता हूं। जैसे अगर ये लिखा है कि double sigma i goes from 0 to j to n, j और आई के बीच में इक्वालिटी नहीं लगी, तो इसका मतलब होता है आई की वैल्यू पहले आप 0 रख दो और j की वैल्यू 1 से लेकर के n तक ले जाओ, फिर i की वैल्यू 1 इंक्रीज कर दो, j की वैल्यू फिर आप 2 से n तक ले जाओ एंड सो ऑन, और लास्ट में i maximum n minus one तक जा पाएगा और j की value n minus one two, in that case फिर j की वैल्यू केवल और केवल n होगी। सो, ये पूरा डबल सिग्मा का मतलब होता है। अब यहां इस क्वेश्चन में अगर आप नोटिस करें कि अगर मैं इसको इस समेशन एस यू एम सम लिख देता हूं इस समेशन को, तो ये वैल्यूज क्या आएंगी। आई की वैल्यू पहले आप 0 ले लो, एन सी जीरो को मैं शॉर्ट में सी जीरो लिख दे रहा हूं, तो ये C zero C one C zero C two से लेकर के सी जीरो सी एन तक ये पहली आई की वैल्यू 0 के लिए पहली रो हो गई। दूसरी रो में आई की वैल्यू 1 फिट करते हो तो सी वन सी टू ऐसे करके ये सी वन सी एन तक जा रहा है। लेकिन अगर ये double sigma C I C J होता तब तो ठीक था। क्या यहाँ पे एक नंबर भी लिखा जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आई प्लस जे का मल्टीप्लीकेशन है, तो यहाँ पे ये केवल सी जीरो सी वन नहीं, जो सफिक्स का एडिशन है वो भी यहाँ लिखा जाएगा, यानी ये 1, यहाँ पे ये हो जाएगा 2 और यहाँ फाइनली एन आ जाएगा, राइट। इधर अगर हम ध्यान दें तो ये एन प्लस वन आ जाए, यहाँ पे 3 आ जाएगा, 1 और 2 की अगर मैं बात करूं तो यहाँ 3 आ जाएगा और 3 से लेकर के यहाँ तक फिर एन प्लस वन आ जाएगा। तो जो भी है यहाँ पे ये नंबर साथ में आ रहे हैं, राइट, तो which makes it difficult to understand. और अगर हम लास्ट में यहाँ पे n और n माइनस वन ऐड करें तो ये टू एन माइनस वन और ये C n minus one C n, यानी ये पूरा समेशन हमें निकालना है। तो इसके लिए एक बहुत ही अच्छी ट्रिक है। जैसे आप यूजुअली जब सीक्वेंस एंड सीरीज पढ़ते हैं तो एक ट्रिक आपने पढ़ रखी है, रिवर्स द सीरीज, राइट। यानी आप जो भी सिग्मा लिखा है उसमें lower limit plus upper limit minus R variable लिख देते हैं तो सीरीज रिवर्स हो जाती है। यानी इस क्वेश्चन में क्या हम रिवर्स दी सीरीज की ट्रिक लगा सकते हैं क्या? सिंपल सीरीज के लिए तो हमने पढ़ रखा है, बट डबल सिग्मा में ऐसा किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता वो हमें देखना। यानी इस बाइनोमियल थ्योरम के क्वेश्चन को हमें डबल सिग्मा रिवर्स ट्रिक से सॉल्व करना।
गाइस देखते हैं कि कैसे हम ये कर पाएंगे। तो इसका जनरल कॉन्सेप्ट क्या है, लेट्स से कि अगर आपको कोई डबल सिग्मा ऐसे लिखा हुआ है और यहां पे हमने बोल दिया let's say T I T J, है ना, और आई की वैल्यू हम कन्वीनियंस के लिए, वैसे तो सीक्वेंस एंड सीरीज में सब जानते हैं starting first number of term से होती है, लेकिन अगर हम यहाँ बाइनोमियल की बात कर रहे हैं तो आई को हम जीरो भी ले सकते हैं। तो बाइनोमियल के इस क्वेश्चन को समझने के लिए हमने आई और जे, मतलब आई की वैल्यू जीरो से स्टार्ट कर। अब आप नोटिस करें यहां पे आई की वैल्यू जब आप जीरो पुट करोगे तो ये सिग्मा बन जाएगा टी जीरो टी वन, फिर टी जीरो टी टू से लेकर टी जीरो, मतलब आई को तो आप फिक्स रखो और जे को आप मूव कराते जाओ जीरो से लेकर के एन तक। सिमिलरली अगर मैं यहाँ टी वन लिखूं ये टी टू हो जाएगा प्लस सो ऑन, यहाँ पे लास्ट में आ जाएगा टी वन टी एन। ऐसे ही एक एक टर्म आगे बढ़ता जाएगा और लास्ट में, बिल्कुल लास्ट में T N minus one T N आ जाएगा। यानी ये रो वाइज हमने कितने टर्म्स लिख दिए, ये फर्स्ट रो के अंदर जीरो वन से लेकर के एन टर्म्स हैं, दूसरे में एन माइनस वन टर्म्स हैं, तो ये टोटल टर्म्स हो गए, टोटल टर्म्स हो गए n by two n plus one, basically n plus one C two terms हो गए, n plus one C two terms हो गए, राइट। तो अब क्या इसमें हम रिवर्स दी सीरीज वाली ट्रिक लगा सकते हैं? बिल्कुल लगा सकते हैं। डबल सिग्मा में जो भी टी आई टी जे है इसमें लोअर लिमिट आप देखें, लोअर लिमिट की वैल्यू है जीरो और अपर लिमिट की वैल्यू है एन। तो अगर मैं यहां पे इसमें लोअर लिमिट मतलब आई की जगह मैं क्या रिप्लेस करने वाला हूं, यानी रिवर्स दी सीरीज की ट्रिक लगा रहे हैं एन माइनस आई, और जे की जगह मैं क्या रिप्लेस करने वाला हूं, एन माइनस जे। तो गाइस यहां पे ये T I T J will become T N minus I और टी एन माइनस जे। अगर ऐसा करने से समेशन सेम आ जाता है तो हम ये सीरीज किसी भी डबल सिग्मा में भी हम रिवर्स वाली ट्रिक लगा सकते हैं। तो गाइस पहले आई की वैल्यू हम जीरो पुट करें तो ये आ रहा है T N. Now J will move from one to N, तो T N T N minus one, then T N T N minus two से लेकर के टी एन और जे की वैल्यू आप मैक्सिमम, चूंकि आई की वैल्यू आपने जीरो रखी है और जे की वैल्यू आप वन से मूव करा रहे हो तो लास्ट में एन टी एन तो ये बना रहेगा, लास्ट में ये टी एन टी जीरो आ जाएगा क्योंकि आपने जे की वैल्यू मैक्सिमम क्या रखनी है, एन। सेकेंड अगर रो की हम बात करें तो ये टी एन माइनस वन हो जाएगा क्योंकि आप आई की वैल्यू फिर वन ले लोगे, और ये शुरू होगा टी एन माइनस टू से लेकर के फिर से T N minus one T zero तक। नोटिस करें जो पहली रो यहाँ आ रही थी, यहाँ पे रो टी जीरो टी वन से लेकर टी जीरो टी एन तक आ रहा था, वो यहाँ पे कौन सा कॉलम आ गया? क्या ये ऐसे अगर हम लिखते चले जाएँगे तो एंड कहाँ होगा? यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि एंड कहाँ होगा तो इस टर्म को हम कहीं ना कहीं प्लस ऐसे लिख सकते हैं, डॉट डॉट डॉट, और इसको थोड़ा सा हम लोग शिफ्ट कर लेते हैं टू क्लियर अंडरस्टैंडिंग, राइट। तो यहाँ पे अगर लास्ट टर्म में देखूँ तो यहाँ आ जाएगा, लास्ट टर्म आ जाएगा। जब आप आई की वैल्यू क्या रख दोगे, n minus one, n minus one रखने पे ये टी वन हो जाएगा, और यहाँ पे जब एन रखोगे टी जीरो हो जाएगा। तो जो पूरी सीरीज है रो वाइज थी वो आप देखिए कॉलम वाइज बन गई, यानी टी जीरो टी वन से T zero T N minus one और टी जीरो टी एन, यानी ये वाला कॉलम आपको दिखाई, ये वाली रो आपको column will become row and row will become column. यानी कि ये नोटिस करें, आ, जो यहाँ पे रो है वो लास्ट कॉलम बन गया, राइट। तो यानी समेशन हमेशा सेम रहता, यानी डबल सिग्मा में भी हम सीरीज, आ, रिवर्स दी सीरीज वाली ट्रिक लगा सकते हैं। आप पूरी बात यहाँ पे पूरे हर टर्म आप मैच करके देख सकते हो। तो अब गाइज जब हम ऐसा कर सकते हैं तो इस तरह का जो क्वेश्चन होगा, जो हमने क्वेश्चन लिया है उस क्वेश्चन में हम ये अप्लाई कर देते हैं। यानी अगर मैं इसे एस बोलूं, double sigma I goes from zero to J to N, और ये आ गया I plus J N C I N C J, और फिर इसमें हमने ट्रिक लगा दी रिवर्स दी सीरीज, तो आई की value zero to J to N, यानी कि हमने यहाँ पे आई की जगह एन माइनस आई और जे की जगह एन माइनस जे लिख दें। ट्रिक का नाम क्या है, रिवर्स करने से समेशन तो बदल नहीं जाएगा, और obviously not exactly reversing the series but you are making row into columns and column into rows, but नाम है इसका तो ऐसे लिख दिया। अब आप नोटिस करो ये आ रहा है n minus I plus n minus J, और ये बिल्कुल इंटीग्रेशन के किंग्स रूल की तरह है, आप ये लिख समझ सकते हो, ठीक है। N C N minus I और ये N C N minus J, when you solve it, कैसे सॉल्व करें, दोनों को ऐड कर दो, दोनों को ऐड करें तो डबल सिग्मा इज एक्चुअली ये दोनों टर्म्स मतलब addition of two sigmas, better है कि एक सिग्मा लगा लो और दोनों टर्म्स को ऐड कर दो। तो नोटिस करिए ये दोनों टर्म आपस में ऐड होकर के टू एन बन जाएगा, क्योंकि बाहर वाले टर्म एन सी आई और एन सी जे तो, कॉमन हो गए। तो अब यहाँ पे एस की वैल्यू क्या आ गई, ये आ गया डबल सिग्मा, एक एन बाहर आ गया, टू कैंसिल हो गया, एन सी आई और N C J. Now this is a very regular question, N C I N C J कैसे निकालते हैं, double sigma C I C J, double sigma C I C J, N C I N C J. When you write it like this, तो इट मीन्स आई की वैल्यू 0 से जे टू एन। जब आप इसको पूरा कैलकुलेट करते हो तो ये आ जाता है C zero C one C one C zero C two से लेके सी जीरो सी एन, यानी ये N plus one C two terms होंगे। और अगर हम इसे सॉल्व करें पूरा लास्ट में कितना आता है, C N minus one C N. You can write it like this कि ये जो पूरा डबल सिग्मा का टर्म है ये आप लिख सकते हो C zero plus C one से लेके सी एन तक का समेशन, उसका whole square minus C naught square C one square से लेके सी एन तक का स्क्वायर, और दोनों की वैल्यू और डिवाइडेड बाय 2, यानी वो फॉर्मूला लग रहा है। बेसिकली ये हो जाता है 2 की पावर एन का होल स्क्वायर और वो टू एन सी एन। ये रेगुलर क्वेश्चंस हैं बाइनोमियल थ्योरम के। तो आंसर आ गया 2 की power two n minus one minus half of two n C N. और बेटर वे में भी लिखा जा सकता है, लेकिन अभी फिलहाल हमारा आंसर क्या हो गया, ये आंसर नहीं है, ये इसके साथ एन टाइम्स लिखना पड़ेगा। क्यों, पीछे अगर हम देखें तो यहाँ पे डबल सिग्मा के साथ एन टाइम्स आ रहा है ना, तो यानी एस की वैल्यू क्या हो गई, hence S is equal to N times double sigma था, तो आंसर आ गया 2 की power two n minus one minus half of two n C N. So this is final answer. And the trick is basically the concept is reverse the series जो हम सिंपल सिचुएशन में लगाते हैं उसको हम डबल सिग्मा में भी लगा सकते हैं, राइट। सो गाइज ये हो गया concept number 8। Thank you very much, wish you all the best.